हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं नितिन प्रजापति और आप देख रहे हैं KMTalks. आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। आप सभी ने सुना होगा कि wikipedia डोनेशन मांग रहा है। wikipedia भारतीयों से डोनेशन क्यों मांग रहा है? क्या सचमुच wikipedia को डोनेशन की ज़रूरत है? इसको जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखिए और इसे लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों को शेयर करिए। wikipedia एक मल्टीलिंगुअल ऑनलाइन इंसाइक्लोपीडिया है जो कि बनाया और मेंटेन किया जाता है open collaboration project by a community of volunteer editors using a wiki based editing system द्वारा। wikipedia विकीमीडिया फाउंडेशन द्वारा ओन किया जाता है। इसकी स्थापना 15 जनवरी 2001 को हुई थी। इसको जिम्मी वेल्स और लैरी सैंगर ने बनाया था। wikipedia में 6.1 मिलियन आर्टिकल्स लिखे हुए हैं। wikipedia एलेक्सा के द्वारा टॉप 15 वेबसाइटों में आता है। इसका हेडक्वार्टर सैन फ्रांसिस्को यूएसए में है। यह एक नॉन प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि लोगों के डोनेशन पर चलाई जाती है। दोस्तों, जब भी आप wikipedia ओपन करते होगे तो एक पॉपअप मैसेज शो करता होगा। जैसा कि आप हमारे स्क्रीन पे देख सकते हैं कि wikipedia द्वारा एक ऐसा पॉपअप मैसेज शो हो रहा है जिसमें 150 का डोनेशन मांग रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? पहले तो ऐसा कभी नहीं हुआ। देखिए दोस्तों, ये पहली बार ऐसा नहीं हुआ है। दो पंद्रह, दो हज़ार पंद्रह में भी wikipedia ने इंडिया से डोनेशन मांगा है और ये ऐसा पूरे वर्ल्ड में हो रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? आइए इसके लिए चर्चा करते हैं कि wikipedia हमसे ऐसा डोनेशन क्यों मांग रहा है। wikipedia को चलाने के लिए पैसे की ज़रूरत पड़ती है। उनके एम्प्लॉय, सर्वर पर स्टोर डाटा के लिए पैसे की ज़रूरत पड़ती है, डोमेन के लिए पैसे की ज़रूरत पड़ती है, मतलब साइट को मेंटेन करने के लिए पैसे की ज़रूरत पड़ती है। आपको पता ही होगा कि wikipedia पर कोई भी एडवर्टाइजमेंट नज़र नहीं आता और आपको पता होगा कि किसी भी वेबसाइट को चलाने के लिए एडवर्टाइजमेंट एक मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि जो एडवर्टाइजमेंट, एडवर्टाइजमेंट शो करता है वो वेबसाइट को पैसा देता है। किसी भी वेबसाइट को कमाने के लिए मुख्य तौर पर एक ही जरिया होता है, और भी कई सारे जरिए होते हैं, लेकिन मुख्य तौर पर एक ही जरिया होता है जो कि ऐड दिखाकर होता है। ऐड जब आप उस, उस कंपनी के ऐड को आप अपनी वेबसाइट पर दिखाते हो तो वो ऐड की कंपनी वेबसाइट को पैसा देती है, लेकिन आप wikipedia पे कोई भी ऐड नहीं देखोगे। इसका मतलब ये हुआ कि wikipedia को भी कोई प्रॉफिट नहीं होता है इस टाइप के ऐड से। wikipedia ज्ञान का भंडार है। आप कोई भी टॉपिक लिख दो, किसी के बारे में भी लिख दो, अगर वो थोड़ा सा भी फेमस होगा तो आप wikipedia पे उसको ईजिली देख सकते हो, फाइंड कर सकते हो, उसके बारे में पढ़ सकते हो।
हिस्ट्री से रिलेटेड टॉपिक्स, टेक्नोलॉजी से रिलेटेड टॉपिक्स, साइंस से रिलेटेड टॉपिक्स, पॉलिटिकल से रिलेटेड टॉपिक्स और भी बहुत चीज़ें जो हैं आप wikipedia पे सर्च कर सकते हो, फाइंड कर सकते हो, उसके बारे में जान सकते हो। आपको सबकी जानकारी wikipedia पर आसानी से मिल जाती है, लेकिन इसको चलाने के लिए पैसे की ज़रूरत पड़ती है। वो पैसे कहाँ से आते हैं? डोनेशन से। उनका wikipedia का कहना है कि खाली दो से तीन परसेंट लोग ही उनको डोनेशन करते हैं। अगर उनको ऐसे डोनेशन नहीं मिले तो वो अपनी साइट को कैसे चलाएंगे? उनके एम्प्लॉय जो वहाँ पे वर्क करते हैं उनको भी कैसे वो सैलरी दे पाएंगे? कई लोगों को लगा कि wikipedia को पैसे नहीं देने चाहिए, वो इसका गलत इस्तेमाल करेंगे। लेकिन कई लोगों को लगा कि हमें wikipedia को पैसे देने चाहिए क्योंकि वो हमारी प्रोजेक्ट बनाने में और भी कई चीज़ों में हेल्प करते हैं। जी हाँ, जब आप स्कूल में होंगे या फिर कॉलेज में होंगे तो आपको प्रोजेक्ट्स और असाइनमेंट मिलते होंगे, तो आप wikipedia का भी उसमें यूज़ करते होंगे। wikipedia पे ईज़िली जो है आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाती है और भी जानकारियाँ मिल मिल जाती हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो wikipedia जो है नॉलेज का भंडार है। wikipedia का उद्देश्य है कि आपको इसी तरह फ्री में इंफॉर्मेशन देते रहे, नॉलेज देते रहे, लेकिन बिना पैसे के कुछ होता नहीं है। उसको भी कुछ पैसे की ज़रूरत है, या कोई स्कैम नहीं है, कोई फंडिंग नहीं है, बस उसको अपनी वेबसाइट चलाने के लिए पैसे की आवश्यकता है। तो आशा करता हूँ कि आप भी उनकी हेल्प करेंगे। Thanks for watching this video.